कुछ नहीं करते तो भी बन जाती है धारा भाई। जो अपने पावर का मिसयूज़ करना चाहे वो तो बना सकता है आपके ऊपर केस। तो जो घटना कलेक्टर साहब बता रहे हैं वही है या बच्चे के साथ भी कुछ किया गया है? राजकार्य में बाधा उत्पन्न, एस सी एस टी की धारा और उसके अलावा अन्य धमकी देने की धारा, वो दोनों पागल हैं भाई जो ये काम करते फिर रहे हैं। दोस्तों वीडियो को पॉज करके सूचना को ज़रूर रीड करें। वेलकम दोस्तों, आज का वीडियो आपके बड़े काम आएगा। अगर आप इस वीडियो को देखेंगे तो आपको निश्चित तौर पे भविष्य में लाभ ही मिलने वाला है, नुकसान नहीं होगा। तो इस वीडियो को ज़रूर पूरा देख लें आप। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि घटना क्या है। एक्चुअल में मैंने न्यूज़ चैनलों के अंदर ही घटना देखी जहां पर यह बताया जा रहा है कि भाई एक कलेक्टर, डिप्टी कलेक्टर है, उसके साथ चाय वाले दंपत्ति ने चप्पलों से मारपीट कर दी। फिर मैंने इसके बाद थोड़ी सी और इन्फॉर्मेशन लेनी चाहिए तो मुझे वीडियो मिला कलेक्टर साहब का इंटरव्यू का, जिसमें वो बताते हैं कि साहब मैं गुजर रहा था, मैं अपनी ड्यूटी के लिए जा रहा था, जहां उनकी ड्यूटी लगी है वहां जा रहे थे। रास्ते में उनको एक बच्चा दिखता है जो गाड़ी पे स्टंट कर रहा था, तो उनको लगा कि यार ये खतरनाक काम कर रहा है, गाड़ी रोकते हैं। गाड़ी रोकने के बाद उसको समझाते हैं और डांटते हैं। ये खुद कह रहे हैं, एक्सेप्ट है उनका, ये खुद इंटरव्यू के अंदर एडमिशन है मतलब उनका खुद का। तो डांटने तक तो वो सीमित है, मतलब इससे ज़्यादा भी बात हो सकती है, कम भी हो सकती है। जितनी उन्होंने बताई उतनी तो मान के चलेंगे हम। लेकिन जो दूसरा पक्ष है उसकी बात किसी ने नहीं सुनी। यहाँ पे कलेक्टर साहब आधे आगे इंटरव्यू में बताते हैं कि साहब मैंने उसको डांटा, ये लोग वहीं पे उनकी थड़ी थी, ये दोनों आ गए और मेरे साथ धक्का मुक्की करने लगे। मारपीट करने की वो नहीं कहते, चप्पलों से मारपीट करने के लिए भी इनकार करते हैं, जबकि न्यूज़ चैनलों पर यह दिखाया जा रहा है कि साहब चप्पलों से मारपीट की गई।
बीच रोड पर डिप्टी कलेक्टर की चप्पलों से पिटाई कर दी।
अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये कि वो बच्चा कहाँ है जिस बच्चे को कलेक्टर साहब ने डांटा। एक्चुअल में क्या सिर्फ डांटा? अब आप कॉमन सेंस का इस्तेमाल करो अपना कि कोई व्यक्ति किसी बच्चों को समझा रहा है या डांट रहा है उसके भले के लिए, आप वहां से गुजर रहे हो या मैं वहां से गुजर रहा हूं और हम सुनते हैं कि साहब वो कोई व्यक्ति, अब कलेक्टर ले लो, चलो डिप्टी कलेक्टर साहब डांट रहे हैं, अपन तो पता भी नहीं है कि वो डिप्टी कलेक्टर है, कोई ऐसा व्यक्ति है जो आम इंसान है वो डांट रहा है किसी को, भाई ऐसे नहीं चलाते गाड़ी को, एक्सीडेंट हो जाएगा, मर जाओगे, किसी को मार दोगे, गलत बात है। तो इस बात पे ना तो मैं उस बंदे पे अटैक करूंगा ना आप अटैक करेंगे, ये तो कॉमन सेंस की बात है। हाँ, अगर कोई उस नाबालिग बच्चे के साथ मारपीट कर रहा हो तो शायद हम रोकें उसको, भाई किस तरह से आप मारपीट कर रहे हो, और उसको उसके साथ हम हाथापाई पे उतर सकते हैं बच्चे के लिए। नाबालिग बच्चे पे कोई कैसे हाथ उठा हाथ उठा सकता है? तो वो क्या पागल हैं दोनों व्यक्ति, दंपति, जिसका बच्चे से कोई लेना देना नहीं है, कलेक्टर को वो जानते नहीं है, कलेक्टर से कोई रंजिश नहीं है, लेकिन फिर भी वो आके कलेक्टर के साथ मारपीट कर रहे हैं बिना किसी कारण के। I think they are mental, उनको तो पागल खाने जाना चाहिए, जेल की भिजवा दिया कलेक्टर साहब ने। ये बात मेरी समझ में नहीं आ रही।
एक्चुअल में उनको ये पता ही नहीं है कि वो व्यक्ति कलेक्टर है। दूसरी चीज़, राजकार्य में बाधा की धारा लगा दी पुलिस वालों ने उन गरीबों पे, तीन सौ तिरपन, तीन सौ बत्तीस। तो वो कौन सा राजकार्य कर रहे थे उस जगह पे, कौन सा राजकार्य करने में बाधा उत्पन्न कर दी उनके? कोई राजकार्य नहीं था। वो सोशल वर्क में काउंट कर सकते हैं आप, अगर बच्चों को समझा भी रहे हो तो। आपकी ड्यूटी का हिस्सा नहीं था वो जो आप काम कर रहे थे, समझा रहे थे या मार रहे थे वो तो बाद में। दी लल्लन टॉप से हम रिक्वेस्ट करेंगे कि भाई बच्चे का इंटरव्यू ले जा करके, आपका चैनल ही मेरे को ट्रस्टवर्दी लगता है, मैं देखता हूँ आपके चैनल को, और आप लोग जो देखने वाले व्यूअर्स हैं, टैग करो या कमेंट करो जो उस बच्चे तक ये बात जाना चाहिए। दी लल्लन टॉप जा करके उस बच्चे का इंटरव्यू ले, क्योंकि सच तो वही बताएगा उस बच्चे के साथ क्या किया कलेक्टर साहब ने, जो वो गरीब दंपति इतना उग्र हो गए कि कलेक्टर साहब से हाथापाई तक की सिचुएशन पैदा कर दी उन्होंने। क्या कारण है जो वो इतना उग्र हुए, जबकि उस, उस बच्चे से उनका लेना देना नहीं है। वो सिचुएशन तो पता करना ज़रूरी है ना। गरीब के ऊपर तीन सौ तिरपन, तीन सौ बत्तीस लगा दी, राजकार्य में बाधा की, सीधी गिरफ्तारी होती है इन धाराओं के अंदर। इसके अलावा पाँच सौ छह लगा दी, धमकी दे रहे हैं साहब, क्यों देंगे धमकी, तुमसे क्या रंजिश है। चौंतीस लगा दी, S C S, S C S T act की धारा लगा दी, जाति सूचक शब्दों से अपमानित किया। ये मैंने सुना पुलिस वाले से, जिसने धारा लगाई उसका भी इंटरव्यू है। अब साहब जो दंपति वो पहले से जानते थे कलेक्टर साहब को, उनको पता था कि वो कौन सी कास्ट से आते हैं, तो जाति सूचक शब्दों का भी इस्तेमाल कर डाला उन्होंने। देखो आप, कहीं से भी लगता है कि सच्चाई है इस बात के अंदर। बाद में उन गरीबों की झोपड़ी को, थड़ी, चाय की जो थड़ी है उसको भी गिरवा दिया गया है। आज की तारीख में निश्चित तौर पर जेल में है, क्योंकि जो तीन सौ तिरपन, तीन सौ बत्तीस है वो नॉन बेलेबल है, सीधी गिरफ्तारी है, मजिस्ट्रेट लेगा नहीं, सेशन कोर्ट में जाएगी बेल, सेशन कोर्ट में समय लगना है, उनको पता भी नहीं होगा कि शायद उनकी थड़ी गिरा दी गई है। तो मैं जो तुमसे कहता हूं कई बार कि भाई जो भी पुलिस ऑफिसर होता है या कोई भी पब्लिक ऑफिसर अधिकारी है, उसको आप टच ना करें भाई, आपको टच नहीं करना है। आपके साथ अगर वो गलत करता है तो कानूनी कार्रवाई करना चाहिए, कोर्ट का सहारा लेना चाहिए। कई बार मैं आपको ये बात समझाता हूं, लेकिन आप लोग नहीं समझते हैं। आपके ऊपर अपने पावर का मिसयूज करके भी ये धाराएं लगाई जा सकती हैं। आपका हल्का सा मोमेंट कि भाई आप बस ये डुक बनाए ना, तो तीन सौ तिरपन आईपीसी हो गया साहब।
और आपने टच कर दिया हल्का सा, यूं भी कर दिया तो 332 भी हो गया, अब सीधी गिरफ्तारी है आपकी। करना ही क्यों इस काम को? वो जो करना चाह रहा है उसको करने दो। और आप पिट भी लोगे ना तो भी आपकी, आपके, आपको सिर्फ कोर्ट में जाकर के मामला दर्ज कराना है या थाने में जाकर मामला दर्ज कराना है, ये करना चाहिए आपको। आपने ज़रा सा मूवमेंट भी किया तो बन गया केस आपके ऊपर। आप कुछ नहीं करते तो भी बन जाती है धारा भाई। जो अपने पावर का मिसयूज़ करना चाहे वो तो बना सकता है आपके ऊपर केस। तो मेरा उद्देश्य आपसे हमेशा यही रहता है कहने का कि किसी भी लोक सेवक के विरुद्ध अपन को इस तरीके के जो हिंसा है उसका प्रयोग नहीं करना चाहिए। कानूनी कार्रवाई करें अगर वो गलत कर रहा है तो। और कानूनी कार्रवाई के लिए आप थाने से एफआईआर दर्ज करा सकते हैं, एसपी को दे सकते हैं एप्लीकेशन, वहाँ से नहीं होती तो कोर्ट से हो जाती है आपकी एफआईआर दर्ज। इन तरीकों का इस्तेमाल करना चाहिए। और अगर दंपति के साथ गलत हुआ है तो दंपति को भी मामला दर्ज कराना चाहिए डिप्टी कलेक्टर के खिलाफ, और कोशिश करना चाहिए कि उस बच्चे को पता करके कि वो बच्चा कौन है, सच सामने आए लोगों के। एक्चुअल में क्या जो घटना कलेक्टर साहब बता रहे हैं वही है या बच्चे के साथ भी कुछ किया गया है, वो तो बच्चा ही बताएगा, तभी आएगा सच सामने। लेकिन मेरा उद्देश्य आपको ये कहना है कि हमें किसी भी लोक सेवक के ऊपर हाथ नहीं उठाना चाहिए। गलत करता है ना वो, तो कानून के तरीके से ही आपको उसको समझाना चाहिए, मतलब कानूनी कार्रवाई करना चाहिए, ना कि उसके साथ लड़ाई झगड़ा करना चाहिए। अब देख लो, जेल भी गए, और दूसरी बात की है ना, बेचारे की वो जो बिजनेस था वो भी गया, थड़ी भी उखाड़ दी, फेंक दी उन्होंने। अब क्या करेगा वो? वो शब्द मैं नहीं बोलूँगा जो वो कर सकता है। क्या ऑप्शन है बेचारे के पास, गरीब के पास? पुलिस सिर्फ 151 की कार्रवाई करके इन लोगों को पाबंद कर सकती थी कि दोबारा इस तरह की एक्टिविटी ना करें। आम इंसान अगर आपस में इस तरह की एक्टिविटी करते हैं तो 151 की कार्रवाई ही की जाती है। लेकिन यहाँ पे डिप्टी कलेक्टर हैं तो साहब कार्रवाई चेंज हो गई, 151 की नहीं की जा करके राजकार्य में बाधा उत्पन्न, एस सी एस टी की धारा और उसके अलावा अन्य धमकी देने की धारा, वो दोनों पागल हैं भाई जो ये काम करते फिर रहे हैं, उन्हें और कोई मिला नहीं है। एक्चुअल में वीडियो के अंदर ये बात भी आई है जो मैंने देखा न्यूज़ के अंदर कि उनको पता ही नहीं है कि वो कलेक्टर है, और उनको पता ही नहीं है आप कौन हो साहब, फिर भी आपने उन गरीबों को बेचारों को जेल में भिजवा दिया क्योंकि आपके पास पावर है। और देखो, ऐसे पावर वालों के खिलाफ कार्रवाई करने का तरीका सिर्फ कानूनी कार्रवाई है, आप लड़ नहीं सकते। या तो आपके पास पैसा होना चाहिए या पॉलिटिकल पावर होना चाहिए, दोनों ही आपके पास नहीं है। जिनके पास होता है उनके खिलाफ इस तरह की कार्रवाई नहीं होती है। तो हमारे पास तो क्या ऑप्शन है साहब, कानूनी कार्रवाई करने का, कानून का सहारा लेकर के मामला दर्ज कराएं अगर वो दंपति मेरा वीडियो देख रहे हैं तो, और जो भी देख रहा है उन तक ये बात पहुंचाएं कि भाई आप लोगों को भी अधिकार है, आप जो आपके साथ गलत हुआ है उसकी शिकायत आप दर्ज कर सकते हैं कोर्ट के माध्यम से।
और दोस्तों ऐसे वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हमारा उद्देश्य आपको आपके कानूनी अधिकारों को बताना है, जागरूक करना है कि आपके साथ गलत हो तो किस तरह से उस सिचुएशन से डील किया जाता है। कई वीडियोस हमारे चैनल पर ऑलरेडी अपलोडेड है, तो उनको भी आप देख सकते हैं। Thanks for watching guys.